Specified का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Specified का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे स्पेसिफाई किया गया हो या जो स्पेसिफाई किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Specified कह सकते हैं। इसके अलावा Specified जो है वो स्पेसिफाई का past tense और past participle होता है, यानी कि स्पेसिफाई की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Specified. और स्पेसिफाई का अर्थ होता है स्पष्ट रूप से बताना, यानी कि किसी चीज़ को साफ साफ बताना, विस्तृत विवरण देना, विशेष रूप से या निश्चित रूप से वर्णन करना, विस्तृत विवरण देना, शर्त रखना, विशिष्ट निर्देश करना, निर्दिष्ट करना, तय करना या निश्चित करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि यह कुछ निर्दिष्ट माध्यमों से उत्पन्न होता है तो आप कहेंगे it is generated by some specified means, it is generated by some specified means. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने एक विशाल प्रवेश द्वार निर्दिष्ट किया तो आप कहेंगे they specified a spacious entrance hall, they specified a spacious entrance hall. या अगर आप ये कहना चाहें कि ये सभी विवरण लाइसेंस में निर्दिष्ट हैं तो आप कहेंगे all these details are specified in the licence, all these details are specified in the licence.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।